तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कपिल और Delhi 2Stroke zone में आपका स्वागत है। तो भाई और जैसे कि आप देख रहे हो, clutch bell ही clutch bell रखी हुई है, हब सेंटर और अपना इंजन, हाफ इंजन। तो सेटअप देख रहे हो आप जैसे। तो भाई आज का टॉपिक है RX100, RXG, RX135, RXZ, 4SPEED, 5SPEED clutch bell में जो नॉइज़ आ जाती है उसके ऊपर। तो clutch bell की नॉइज़ क्यों आती है ये आज मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो भाई ये देखो rx100 की clutch bell रखी हुई है हमने, ये ऊपर की लाइन rx100 की clutch bell, तीनों ये rxg की। तो ये भाई rx135 की clutch bell और ये 5SPEED की clutch bell है। और ये हब और सेंटर और ये मेन एक्सल और ये हाउसिंग, क्लच हाउसिंग और उसकी रबड़ और ये उनकी पैकिंग होती है ये वो। और ये भाई इंजन और <clears throat> ये देखो फोर एक्स एट। तो इसके बारे में बाद में बात करेंगे। <clears throat> तो भाई वीडियो में बने रहो, पूरी वीडियो देखोगे जब ही आपको कुछ समझ आएगा, नहीं तो यार आधी अधूरी बीच में से देखने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो वीडियो में बने रहो, देखते रहो। तो ये भाई अपना आर एक्स का इंजन ये इस तरह मूविंग करता है। ये प्राइमरी गियर हो गया, ये प्राइमरी गियर, ये clutch bell और ये हब सेंटर इसके। तो भैया ये है rx100 की clutch bell. तो यार clutch bell में साउंड आने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जिनमें से एक रीज़न है प्ले। ये देखो, ये प्ले देख रहे हो आप, ये प्ले हो रही है। अगर ये ज़्यादा प्ले है, अगर ये काफ़ी ज़्यादा प्ले है तो उसका भी एक कारण हो सकता है साउंड आने का। अब ये देखो इसमें प्ले नहीं है। ये भाइयों 86 मॉडल की one we one clutch bell है। ये देखो लोगो, यामा का लोगो, बट ये रिपेयर है। ये देखो रिपेयर, ये रिपेयर हो रखी है और इसमें देखो प्ले नहीं है बिल्कुल भी।
और ये भी आर एक्स हंड्रेड की है। <clears throat> ये भी भाई आर एक्स हंड्रेड की अनरिपेयर clutch bell है। ये देखो। <clears throat> तो भाई रिपेयर और अनरिपेयर clutch bell में आप कैसे पहचानोगे? ये देखो, ये देख रहे हो पॉइंट, ये ऐसे लगेंगे जैसे कंपनी से फिटेड होके आए हैं, बिल्कुल अच्छी तरह लगे हुए, कोई निशान नहीं, कोई मार्किंग नहीं। ये देख रहे हो, तो ये कंपनी फिटेड है अनरिपेयर clutch bell. ये देखो मार्किंग। और दिखाता हूँ आपको रिपेयर वाली कैसी होती है। तो ये देख रहे हो, ये है रिपेयर वाली, ये देखो मार्किंग। तो रिपेयर और अनरिपेयर आप ऐसे पहचान सकते हो clutch bell को। तो ये भी है अनरिपेयर कंपनी फिटेड, ये देखो बिल्कुल कितनी अच्छी फिनिशिंग है। तो भाई आर एक्स हंड्रेड की जो clutch bell होती है उसके ये वाले टीथ होते हैं सेवेंटी फोर। ये टीथ देख रहे हो आप, ये वाले, ये सेवेंटी फोर टीथ होते हैं। और जो प्राइमरी गियर होता है, ये वाला प्राइमरी गियर, ये देखो, ये आर एक्स हंड्रेड का प्राइमरी गियर है। इसके नाइनटीन टीथ होते हैं। ये जो टीथ है ये नाइनटीन होते हैं इसके आर एक्स हंड्रेड के, यानी सेवेंटी फोर और nineteen teeth R X hundred में होते हैं। और बात करते हैं अब rxg की। तो भाई ये है rxg की वन एम वन, और इसके ये टीथ होते हैं सेवेंटी वन। ये जो टीथ होते हैं ये सेवेंटी वन टीथ होते हैं। और इसका जो प्राइमरी गियर होता है उसके ट्वेंटी टू टीथ होते हैं, यानी ट्वेंटी टू और सेवेंटी वन का रेशो होता है इनका, clutch bell और प्राइमरी गियर का, सिर्फ rxg के अंदर। इसको रखते हैं यार। तो ये है भाई rx135 की अनरिपेयर कंपनी फिटेड clutch bell, ये देखो।
ये है 99 मॉडल की। ये देखो 99 दिख रहा है आपको? 99 तो ये RX one thirty five की 4SPEED की है। 135 में भी 74 और 19 टीथ का रेशो होता था, सेम जैसे rx100 में होता है, बट उसका जो ये ऊपर का हाउसिंग होती थी ये डिफरेंट होती थी। ये देखो, ये rx135 की हाउसिंग है और ये देखो ऊपर से ये rx100 की है। तो देख रहे हो दोनों में फ़र्क। ये देखो, ये rx135 की, ये rx100 की। तो ये शेप देख रहे हो आप हाउसिंग की, दोनों की अलग है। इसकी बिल्कुल प्लेन है और ये इस इस टाइप की है। तो rx135 में 6 क्लच प्लेटें लगती थी और 5 प्रेशर प्लेटें लगती थी, और rx100 में 5 क्लच प्लेटें लगती थी और 4 प्रेशर प्लेटें लगती थी। 135 4SPEED और 5SPEED की दोनों clutch bell और प्राइमरी गियर सेम होते हैं, सेम टीथ के होते हैं, बट ये कंपनी फिटेड आई थी। ये rx135 5SPEED की है और ये दिखाता हूँ, ये देखो अनरिपेयर्ड है, ये ये कंपनी फिटेड है और इसमें माइनर प्ले है। तो भाइयों ये है प्लेट प्रेशर, ये वाली rx100 की और ये वाली rxg की, rx135, rxz। तो डिफरेंस देख लिया आपने, दोनों में ये डिफरेंस होता है। तो अब बात करते हैं क्लच बॉस की, दिखाता हूँ आपको। तो भाइयों ये आ गए क्लच बॉस। अब ये दूर से देखने में तो बिल्कुल सेम लग रहे हैं, कुछ थोड़ा ही हल्का सा फ़र्क लग रहा होगा आपको, बट इसकी डिटेलिंग मैं बताता हूँ आपको। ये देखो, ये है rx100 का क्लच बॉस, ये देखो, और ये है 135 का क्लच बॉस। तो ये देखो इन दोनों में फ़र्क, ये देखो। तो ये देख रहे हो भाई हो, rx100 का कितना छोटा है, rx100 की लेंथ कितनी छोटी है और rx135 ये देखो।
तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, आर, RX100 में लगती है 4 प्रेशर प्लेटें और RX135 में लगती है 5 प्रेशर प्लेटें। तो ये प्रेशर प्लेटों की वजह से ये बड़ा है, ये देख रहे हो। और ये देखो अंदर से, ये अलग से ही पॉइंट है, इसमें नहीं है RX100 में। और ये देखो ये पॉइंट, ये RX135 के क्लच बॉक्स में होता है। ऐसे आप पहचान सकते हैं RX135 का और RX100 का क्लच बॉक्स कौन सा है। तो ये RX135 पे पीछे भी लिखा होता है two Y A double zero, ये देखो कोडिंग। तो भाइयों नॉइज़ आने का सबसे पहला कारण होता है प्ले। प्ले नहीं होनी चाहिए आपकी क्लच बेल में। देख रहे हो मार्किंग आप, ये देखो कितनी ज़्यादा मार्किंग हो रखी है। ये हमारी क्लच प्लेट ये डाली है हमने ऐसे, और ये देखो प्ले, ये देखो है ना प्ले। तो अगर ये प्ले होगी तब भी साउंड आ सकता है क्लच बेल में। और दूसरी क्लच प्लेट में, क्लच बेल में आपको डाल के दिखाता हूँ क्लच प्लेट। ये देखो इसमें कोई मार्किंग नहीं है, इसमें डाल के दिखाता हूँ। ये देखो, ये देखो इसमें हिल भी नहीं रही है, ये लेफ्ट राइट कुछ भी नहीं हो रहा है इसके अंदर। तो ये भी रीज़न होता है एक साउंड का, क्लच बेल की साउंड का। और इस वाली में दिखाता हूँ आपको, ये देखो इसमें भी साउंड नहीं है बिल्कुल भी, ये भी नहीं हिल रही है। तो इसमें भी बिल्कुल फिट है, ये फिक्स है, हिल नहीं रही है इसमें बिल्कुल भी। इसमें बस हल्की मार्किंग है, ये देखो बिल्कुल बिल्कुल लाइटली मार्किंग है इसके अंदर, ये देखो हिल नहीं रही है इसमें। तो ये है प्रेशर प्लेट और ये RX100 का क्लच बॉक्स। तो ये भी रीज़न होता है एक साउंड का, क्लच बेल की साउंड का। तो दिखाता हूँ आपको, ये देखो, ये देख रहे हो, ये देखो, ये निशान देख रहे हो हल्के हल्के से, ये लग रहे हैं हल्के हल्के से निशान। तो अगर ये निशान ज़्यादा हो जाए तब भी साउंड आता है, तब भी आपकी प्रेशर प्लेट मूव करेगी लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट। देखो ये प्रेशर प्लेट, और डाल के दिखाता हूँ इसमें। ये देखो अभी फिक्स है ये बिल्कुल, कोई मूवमेंट नहीं है अभी। अगर इसमें ज़्यादा मार्किंग होती तो ये मूव करती लेफ़्ट राइट, तो अभी फिक्स है बिल्कुल। तो ये भी एक रीज़न होता है clutch bell में साउंड का। तो भाई और साउंड आने का एक और कारण होता है, ये देखो ये प्लेट प्रेशर, ये देख रहे हो कटिंग, ये देखो कितनी कटिंग आ गई है। तो ये इसके कोने कट जाते हैं प्लेट प्रेशर के भी। तो ये देखो क्लच वॉश, ये देखो कितनी कटिंग है ना, ये देखो, ये देखो, ये अगर कटिंग आ जाए तो जब भी साउंड आने की दिक्कत हो जाती है। अगर ये ज़्यादा कटिंग आ जाए तो बाइक में काफ़ी प्रॉब्लम आ जाती है। आप गियर चेंज करोगे, रेस दोगे तो रेस ही रेस आएगी और बाइक आगे नहीं बढ़ेगी, क्योंकि ये फ्री हो जाते हैं बिल्कुल। और ये देखो ये RX135 के, इसमें भी ये देखो वो मेन मेन पॉइंट है जो मैंने आपको बताए हैं, तो ये अपनी बाइक में चेक करते रहा करो। और भाइयों एक रीज़न ये होता है, जैसे हमारा मैकेनिक के पास आप जाते हो, वो clutch bell खोलता है, अगर ये आपकी clutch bell खोलेगा तो यहाँ पे इधर की साइड ये जो देख रहे हो टीथ होते हैं, यहाँ पे पेचकस वगैरह लगा देते हैं वो, या कुछ और कुछ लगा देंगे यहाँ पे। तो इसकी वजह से ये जो टीथ होते हैं clutch bell के और प्राइमरी गियर के, इसमें निशान आ जाते हैं, तो उसकी वजह से भी साउंड आ सकता है आपकी clutch bell में। तो इस चीज़ का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि जब भी आप मैकेनिक से खुलवाएं clutch bell या प्राइमरी गियर, तो वो इसके बीच में पेचकस वगैरह या और कुछ वगैरह और कुछ मेटल का आइटम कुछ भी ना लगाएं, वो प्रॉपर टूल से खोलें, ये आप बिल्कुल ध्यान रखिए।
तो कि यार मैकेनिक का तो कुछ नहीं जाएगा, आपकी clutch bell ख़राब हो जाएगी। तो ये भी बहुत बड़ा रीज़न है। भाई अब मैं बताता हूँ कि clutch bell की पे प्ले क्यों आती है। ये प्ले देख रहे हो, ये क्यों आती है, तो इस चीज़ के बारे में बात करते हैं अब। ये देखो, ये क्लच हाउसिंग है, ये इसकी पैकिंग और ये रबड़। तो ये रबड़ होती है भाई। तो ये रबड़ देख रहे हो आप, ये रबड़ जब कट जाती है यहाँ से साइडों में से या ऐसे कट जाती हैं तो आपकी clutch bell मूव करना चालू कर देती है, यानी उसके अंदर प्ले आ जाती है clutch bell के अंदर। तो यही कारण होता है, इस रबड़ के कटते ही आपकी clutch bell में प्ले आनी चालू हो जाती है। जैसे ये clutch bell है, ये देखो ऐसे प्ले, ये तो कम प्ले है मगर ज़्यादा प्ले आनी चालू हो जाती है। ये रबड़ का खेल होता है सारा। ये मेन शाफ्ट जिसमें clutch bell चलती है, ये वाली clutch bell चलती है जिसके अंदर यहाँ पे, यहाँ चलती है clutch bell. ये है मेन शाफ्ट। तो ये है भाई बड़ा वार्सल clutch bell का, ये हमने डाला ऐसे, ये देखो। और ये स्पेसर clutch bell का, और ये clutch bell, ये देखो। तो भाई एक और कारण है, ये जो देख रहे हो आप क्लच हाउसिंग, ये देखो लेथ वाले ने अगर हाउसिंग की फिटिंग ढंग से नहीं करी है तो ये हाउसिंग जब चलेगी तो क्लच बॉस में अड़ेगी अड़ेगी। तो ये देख रहे हो साउंड, जब क्लच बॉस में अड़ेगी तो साउंड आएगा क्लच का, clutch bell का। तो ये भी एक रीज़न है clutch bell में साउंड आने का। तो अगर क्लच हाउसिंग की सेटिंग प्रॉपर नहीं होगी तो ये क्लच बॉस है, इसके अंदर अड़ेगी, ये यहाँ से, ये जो देख रहे हो, ये देख रहे हो पॉइंट, यहाँ से ये जब हम चलाएंगे ऐसे चलेगी बाइक के अंदर, तो ये यहाँ पे घिर घिर लेफ़्ट राइट अगर ये मूव होगी हाउसिंग तो क्लच बॉश के अंदर यहाँ पे अड़ेगी। तो ये भी एक रीज़न होता है जिससे साउंड आता है clutch bell के अंदर। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखो कि जब भी लेथ वाले से फिटिंग करवाओ तो क्लच हाउसिंग एकदम प्रॉपर मूव होनी चाहिए, लेफ़्ट राइट में नहीं होनी चाहिए।
तो भाई अब आपको दिखाता हूँ ये बॉक्स। ये देखो भाई, four X eight made in Japan. तो इसके अंदर है आर एक्स हंड्रेड की made in Japan clutch bell. दिखाता हूँ आपको, ये देखो, ये देखो one V one, one V one clutch bell. तो ये भाई मेड इन जापान है। ये देखो, तो भाई मेरा यही कहना है कि अच्छे लेथ वाले से आप अपनी क्लच बेल की फ़िटिंग करवाओ। और अगर क्लच बेल की ढंग से फिटिंग नहीं होगी और जो जो मैंने आपको स्टेप दिखाए हैं वो प्रॉपर नहीं होंगे तो क्लच बेल में साउंड आएगा ही आएगा। तो नहीं, अगर आप क्लच बेल आपको अच्छी तरह फिट नहीं करवाते हैं तो आप नई क्लच बेल ले सकते हो। तो भाई और लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अपने भाई को थोड़ा सपोर्ट करें। ऐसी अच्छी अच्छी नॉलेज वाली वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तो ओके, गुड बाय।